तीर धै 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 चलाए जा रहे हैं क्वेश्चन पे, सारे गलत आते। सर आप जो बताए हैं ना सर आपके हिसाब से सही नहीं हो रहा है। <laughs> बच्चे ऐसे कमेंट करते हैं। जब हम घर पे जाके देखते हैं कि क्या डाउट आया, सर आप जो बताए हैं, सुनना स्टेटमेंट, सर आप जो बताए हैं उसके हिसाब से आंसर नहीं आ रहा। मतलब इसमें बच्चे की कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है, अगर गलती हुआ है तो हमारे कंसेप्ट की वजह से। अब हम जो बताए हैं वो क्या समझे हैं, क्या अप्लाई करें। हम बताए ए, ये समझे बी, लगाए हैं क्वेश्चन में सी, और क्या आ रहा है आंसर नहीं आ रहा है। सर हमारा नहीं, स्टेटमेंट में पहले ही अपना सारा फेलियर का क्रेडिट पहले टीचर के हो। सर आपके हिसाब से जो पढ़ाया गया है उसके हिसाब से इस किताब में आंसर मैच नहीं कर रहा, या तो आप गलत या तो किताब, हम नहीं गलत है, हम बहुत तेज है ना। तो बच्चों के अंदर ये रहता है, भाई हम जो पढ़ाए हैं ना, कभी भी कोई इंसान कुछ आपको बोलता है ना तो आप उसको अपने हिसाब से इंटरप्रेट करते हैं, ठीक है। भगवान ने बोला कर्म करो, आपने कहा कर्म करना है तो भाई साहब कुकर्म कर दिए, इतने सारे कर दिए अब तक, है ना। अगर आप गीता के कोई श्लोक सुनोगे, कृष्ण भगवान जी के कोई चीज सुनोगे, तो आप सुनने के बाद अपनी लाइफ के हिसाब से उसको एडजस्ट करते हो, अच्छा हाँ गलत पे वो नहीं करना है, ठीक है। अब गलत क्या है यही नहीं पता है, ठीक है, कुछ सही हो रहा है उसको गलत मान के कुछ भी बोले जा रहे हैं। तो आप हमेशा अपनी सिचुएशन के हिसाब से ही चीजों को सोचते हैं, ठीक है। तो आपकी जो ये इक्वेशंस है ना, अब आप लगा देंगे धड़ाधड़ और फिर कहेंगे सर आपके हिसाब से जो ये फॉर्मूला था वो उस किताब के इस क्वेश्चन के हिसाब से नहीं आ रहा है। तो आप क्या वेरिफिकेशन मोड में थे बस? आप क्या किताब को खरीदने के बाद उसके हर क्वेश्चन की वैलिडिटी चेक करने के लिए थे कि ये सही आंसर आते हैं या नहीं आते हैं? आपको जो बताया गया है कुछ कंडीशंस हैं, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, आपने वो मिस करा है, इसीलिए आप अपनी गलती होती है तो पता है बच्चा क्या कहता है, अपनी गलती होती है तो बच्चा क्या कहता है, सर Silly Mistakes हो जाती हैं, सिली कहते हैं ना सर, Silly Mistakes हो जाती हैं, उनको कैसे कंट्रोल करें। और यही अभी टीचर से हो जाए, सर आप ना यहाँ पे माइनस नहीं लगाए, ठीक है। हम जब खोल के देखते हैं 109 अपवोट, यस, बच्चे को भी पता है, अगर मान लो मैं यहाँ पे 2 को कट नहीं कर रहा, आंसर सेम लिख दिया है, तो बच्चे को भी पता है कि क्या है, लेकिन नहीं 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 नहीं, इस पे तो वोटिंग होना चाहिए, इस पे तो प्रोपोगंडा बनाना चाहिए, इसमें तो सर को बेइज्जत करना चाहिए कि सर आपने 2 कैसे कैंसिल कर दिया है। और अपने में अगला डाउट देखते हैं तो सर हमारी थोड़ी सी ना Silly Mistakes हो जाती हैं, उनको कैसे कवर अप करें। हाँ, अपने में सिली, हमारे में ब्लंडर है। <laughs> <laughs> बहुत तेज हो गए हो बेटा, 10वीं अभी पार किए हो तुम, ठीक है, अभी दो महीना नहीं निकला है 11वीं का। भाई साहब गिद्ध के जैसे इतने बड़े बड़े पंख निकले, पर नहीं निकले, पंख निकल गए हैं तुम्हारे, ड्रैकुला बन गए हैं कुछ बच्चे यहाँ पर।